नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Sansar पे। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे चैनल पे 1000 अति महत्वपूर्ण हिंदी साहित्य प्रश्नों का एक सीरीज चल रहा है और हम लोगों ने पार्ट 8 तक पहले डिस्कस कर लिया है। आज हम सब पार्ट 9 डिस्कस करेंगे और पिछले सभी पार्ट को देखने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से हिंदी साहित्य पे क्लिक करके आप सभी पार्ट को देख पाएंगे। और पीडीएफ के लिए Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां से आप सभी चैप्टर वाइज और सभी टॉपिक से रिलेटेड आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो पसंद आने पे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और पार्ट 9 का पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है, कबीर की समस्त रचनाओं का संपादन किस ग्रंथ में हुआ है? जो कबीर की समस्त रचनाएं हैं उसका संपादन किस ग्रंथ में हुआ है? कबीरवाणी, साखी, शब्द या फिर बीजक। कबीर की समस्त रचनाओं का जो संपादन हुआ है कौन सा ग्रंथ में हुआ है? कबीरवाणी, साखी, शब्द या बीजक। तो सही आंसर यहाँ पे क्या रहेगा? बीजक। याद रखिएगा, कबीर की जो समस्त रचनाएं हैं उसका संपादन किस ग्रंथ में हुआ है? बीजक में। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही जवाब रहेगा। साथ में आप सब जवाब देने की कोशिश कीजिएगा, अगर आपने पहले से पढ़ा है तो रिवीजन होगी, अदरवाइज आप यहाँ से सीख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, कबीर परिचय के लेखक कौन है? रैदास, आनंददास, धन्ना या पीपा। तो यहाँ पे सही जवाब क्या रहेगा? आनंददास। तो यहाँ पे बी बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, रज्जब ने दादू की रचनाओं का संपादन किस नाम से किया है? किस नाम से किया है भाई? ट्राई कीजिए आप सब आंसर देने का। तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा इसका वो रहेगा अंगबंधु। ठीक है, क्या रहेगा? अंगबंधु। ठीक है, Angabandhu is the right answer. तो यहाँ पे सी सही रहेगा। रज्जब ने दादू की रचनाओं का संपादन किस नाम से किया है? अंगबंधु। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, नामदेव जी की भक्ति किस प्रकार की थी? सगुन थी, निर्गुण थी, सगुन निर्गुण दोनों थी या कोई नहीं? तो यहाँ पे सही जवाब क्या रहेगा? नामदेव की जो भक्ति थी उसका प्रकार कैसा था? सगुन निर्गुण। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, निर्गुण ब्रह्मा को कियो समाधु तभी चले कबीरा साधु। ये जो उपयुक्त पंक्तियां हैं इसके रचनाकार कौन से संत कवि हैं? पंक्ति क्या है? निर्गुण ब्रह्मा को किए समाधु तभी चले कबीरा साधु। दादू हैं, कबीर हैं, रैदास हैं या धर्मदास हैं? तो अगर आपने ध्यान दिया होगा थोड़ा सा, तो यहां पे देखिए जो कोरिलेट कर सकते हैं, निर्गुण ब्रह्मा को किए समाधु, समाधु दादू, ठीक है, साधु दादू, तो ये मैच कर रहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। ट्रिक ऐसे भी बैठा सकते हैं आप, है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन डी नहीं बल्कि ए सही रहेगा। ठीक है, A is the right answer.
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, सो जोगी जाके मन में मुद्रा, रात दिवस ना करई निद्रा, ये जो पंक्ति है इसके रचयिता कौन है? सो जोगी जाके मन में मुद्रा, रात दिवस ना करई निद्रा, ये पंक्ति किसकी है? रैदास की है, कबीर की है, रजब की है या मलुकदास की है? तो ये किसकी है? कबीर जी की है, है ना। तो बी यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, अपना मस्तक काट के वीर हुआ कबीर, ये पंक्ति के कवि कौन है? अपना मस्तक काट के वीर हुआ कबीर, पंक्ति के कवि कौन है? कबीर, सुंदरदास, दादू या पीपा? प्रश्न संख्या सात का यहाँ पे सही जवाब क्या रहेगा? तो प्रश्न संख्या सात का जो सही आंसर रहेगा, आप सब ट्राई कीजिए, सही आंसर रहेगा दादू। ठीक है, अपना मस्तक काटी के वीर हुआ कबीर जो पंक्ति है इसके कवि हैं दादू, तो सी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कह रहा है, मुहम्मद बोध के रचयिता कौन है? मुहम्मद बोध के रचयिता कौन है? कबीर हैं, दादू हैं, रैदास हैं या नामदेव है? मुहम्मद बोध है ना, इसके रचयिता कौन है? ट्राई कीजिए आप सब, सही आंसर रहेगा यहाँ पे ऑप्शन ए कबीर। प्रश्न संख्या नौ देखते हैं, नौ क्या कह रहा है, कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी गद्दी किसे मिली? धर्मदास को मिली, पीपा को मिला, दादू को मिला या रैदास को मिला? कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी गद्दी किसे मिली? तो धर्मदास को मिला। किसे मिला? धर्मदास को। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। प्रश्न संख्या दस बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, नैया बीच नदियां डूबती जाए, नैया बीच नदियां डूबती जाए, ये पंक्ति का रचयिता कौन है? दादू, पीपा, मीरा, कबीर। और इस क्वेश्चन को यूजीसी नेट में पूछा जा चुका है। तो प्रश्न संख्या दस का सही आंसर रहेगा कबीर, है ना। कबीर कबीर जी की यह पंक्ति है, नैया बीच नदियां डूबती जाए। प्रश्न संख्या ग्यारह देखिए, झरी लागे मगलिया गगन हराए, झरी लागे मगलिया गगन हराए, इसके रचनाकार कौन है? कबीर, मलुकदास, नानक या धर्मदास? सही जवाब यहाँ पे जो रहेगा वो रहेगा धर्मदास। ठीक है, झरी लागे मगलिया गगन हराए, ये किसकी है? धर्मदास की है। थावर जंगम कीट पतंग पूरी रह्यो हरि राई, ये जो पंक्ति है वो किसकी है? नानक की है, कबीर की है, मलुकदास की है या रैदास की है?
तो प्रश्न संख्या बारह का जो सही जवाब रहेगा वो क्या रहेगा? रैदास। ठीक है, थावर जंगम कीट पतंग पूरी रहे हो हरि राई, ये जो पंक्ति है वो रैदास जी की है, तो यहाँ पे डी आपका सही रहेगा। प्रश्न संख्या तेरह कहता है कि सुंदरदास का जन्म स्थान कहाँ है? सुंदरदास का जन्म कहाँ हुआ था? माधोपुर, सिंही, घौसा या कड़ा? कड़ा या कंडा। ठीक है, तो यहाँ पे जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा धौसा। ठीक है, ऑप्शन सी। प्रश्न संख्या चौदह देखिए, इनमें से अद्वैतवाद किसको प्रतिपादित करता है? जीव और ब्रह्म एक है, जीव और ब्रह्म अलग अलग हैं, संसार सत्य है या जीव ब्रह्म का प्रतिबिंब है। इनमें से अद्वैतवाद किसको प्रतिपादित करता है? तो जीव और ब्रह्म जो है एक हैं, ये प्रतिपादित कौन करता है? अद्वैतवाद। तो ऑप्शन यहाँ पे ए सही रहेगा। प्रश्न संख्या पंद्रह देखिए, संत कबीर पुस्तक के लेखक कौन है? संत कबीर पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? नामवर सिंह, रामचंद्र शुक्ल, राम कुमार वर्मा या श्याम सुंदर दास? तो सही आंसर क्या रहेगा? Ram Kumar Verma. C is the right answer. प्रश्न संख्या सोलह देखिए, कबीर नामक पुस्तक किसने लिखी है? कबीर नामक एक पुस्तक है, ये किसके द्वारा लिखा गया? हजारी प्रसाद द्विवेदी, नंदुलारे वाजपेयी, रामचंद्र शुक्ल या रामकुमार वर्मा? तो यहाँ पे आप सब ट्राई कीजिए आंसर करने की। सही आंसर जो रहेगा आपके एंड से मेंशन कीजिए। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, हजारी प्रसाद द्विवेदी। कबीर नामक पुस्तक जो लिखी गई है वह हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा लिखा गया। प्रश्न संख्या सत्रह देखिए, अगर इस्लाम नहीं आया होता तो इस साहित्य का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। इस कथन के लेखक कौन है? देखिए कथन क्या कह रहा है कि अगर इस्लाम नहीं आया होता तो भी इस साहित्य का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। एक कथन किसका है? रामचंद्र शुक्ल का है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, रामविलास शर्मा का है या डॉक्टर नगेंद्र का है? तो इसका सही आंसर रहेगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। ठीक है, बी सही है। प्रश्न संख्या अठारह देखिए, आलवार संत में प्रसिद्ध महिला संत कौन है? आलवार संत में प्रसिद्ध महिला संत कौन है? तो कौन है? अंड अंडाल। ठीक है, अंडाल जो है वो आलवार संत में प्रसिद्ध महिला संत है। प्रश्न संख्या उन्नीस देखिए, किस रचना को तमिल वेद कहा जाता है? इस क्वेश्चन को हमने करवाया है पहले भी आपको, है ना। किस रचना को तमिल वेद कहा जाता है? तो वह रचना है नालियर दिव्य प्रबंधम। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे डी आपका बिल्कुल सही है और आप लोगों ने आंसर सही भी दिया होगा। ठीक है, प्रश्न संख्या बीस देखिए, किस दर्शन में संसार को ब्रह्म से भिन्न और अभिन्न दोनों बनाया गया है या माना गया है? कौन सा वो दर्शन है जिसमें संसार को ब्रह्म से भिन्न और अभिन्न दोनों माना गया है? अद्वैतवाद, द्वैतवाद, द्वैताद्वैतवाद या विशिष्टाद्वैतवाद?
तो हमने आपको बताया है इसके पहले भी, तो इसका सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा द्वैतवा, द्वैता द्वैतवाद। ठीक है, द्वैता द्वैतवाद ऐसा दर्शन है जिसमें संसार को ब्रह्म से भिन्न और अभिन्न दोनों माना गया है। प्रश्न संख्या 21 देखिए, कबीर किसके समकालीन थे? शाहजहां के, औरंगजेब के, सिकंदर लोदी के या अकबर के? तो अगर कबीर समकालीन के बात किया जाए कबीर के बारे में, तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी के समकालीन थे कबीर। प्रश्न संख्या 22 देखिए क्या कहता है, संत काव्य को ज्ञानाश्रयी काव्य किसने की थी? संत काव्य को ज्ञानाश्रयी काव्य किसने की थी या किसने कहा था? हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, मिश्र बंधु या राम कुमार वर्मा, किसने किया है ना? संत काव्य जो है उसको ज्ञानाश्रयी काव्य के तौर पे पहचान किसने दिया? तो यहाँ पे सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। प्रश्न संख्या 23 देखिए, भक्ति का वह कौन सा मूल तत्व है जो निर्गुण सगुण दोनों प्रकार की भक्ति में समान रूप से पाया जाता है? वह कौन सा है जो कि भक्ति का एक मूल तत्व के तौर पर जाना जाता है, जो निर्गुण सगुण दोनों प्रकार की भक्ति में समान तौर पे पाया जाता है? तो बहुत अच्छा आप लोग यहाँ कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे रागात्मकता इज द राइट आंसर. ठीक है, रागात्मकता एक ऐसा मूल तत्व है भक्ति का जो कि निर्गुण सगुण दोनों में भक्ति में समान रूप से पाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। प्रश्न संख्या 24 देखिए, संत रज्जब का पूरा नाम क्या है? इस क्वेश्चन को भी हमने पहले करवाया है, रज्जब अली खां। क्या है? रजब अली खां। तो यहाँ पे बी सही रहेगा। देखिए हिंदी उच्चारण में कुछ अगर दिक्कत हो रही होगी तो आप उसे अपने स्तर से थोड़ा देख लेंगे, ठीक है, क्योंकि अगर बाई द वे मैंने कोई मिस्टेक की होगी तो आप अपने एंड से प्लीज उसे करेक्ट कर लेंगे। प्रश्न संख्या 25 देखिए, कबीर सिद्ध साहित्य से काफी प्रभावित थे, निम्नलिखित में से सिद्ध साहित्य और कबीर साहित्य में कौन सी असमानता मिलती है? तो यहाँ पे देखिए सही जवाब आपके अकॉर्डिंग कौन सा होना चाहिए और जो सही लगता है उसे आप मेंशन कीजिए। तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा चमत्कार प्रदर्शन। तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही रहेगा। ठीक है, चमत्कार प्रदर्शन जो है ऐसा है जो कि सिद्ध साहित्य और कबीर साहित्य में असमानता दर्शाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। और इस तरीके से पार्ट 9 जो है यहाँ पे कंप्लीट होता है। और उम्मीद करता हूँ आप सबको पसंद आया होगा और इस क्वेश्चन से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी आने वाले परीक्षाओं में। तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और जो भी आपका सुझाव हो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। Thanks for watching. मिलेंगे आप सभी के साथ नेक्स्ट पार्ट में, तब तक आप हमारे साथ बने रहें।